हेलो दोस्तों and welcome back my channel. आज दोस्तों यूएस का 600 से भी ज्यादा पेज का क्रिप्टो बिल यहां पर लीक हो गया है और जब से ये लीक हुआ है काफी सारे बड़े बड़े एक्सचेंजेस पे, बड़े बड़े कॉइन्स पे सवाल उठ रहे हैं, क्या ये बंद हो सकते हैं। और भी काफी सारे एक्सचेंजेस में यहाँ पर सवाल उठे हैं। तो क्या क्या इस बिल के अंदर पॉजिटिव न्यूज है, क्या क्या नेगेटिव न्यूज है, ये चीज के बारे में आज की इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करेंगे, पर शुरू करने से पहले अगर आपको मेरे से कुछ पूछना है, पर्सनली बात करना है तो आप मेरे को नीचे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, साथ ही में TELEGRAM चैनल को भी जाके फॉलो कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि न्यू जो यूएस का क्रिप्टो बिल है वो यहाँ पर लीक हो चुका है और ये जो क्रिप्टो बिल है ये लगभग 600 पेज से भी ज्यादा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारे बड़े बड़े यहाँ पर फाउंडर है जिनके खिलाफ इस बिल में लिखा हुआ है। और बिल की बात करें तो पूरा 600 पेज जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये एक ट्विटर का आईडी है स्लैम करके, इन्होंने यहाँ पर ये जो यूएस का क्रिप्टो बिल है 600 पेज का वो इन्होंने यहाँ पर पेस्ट कर रखा है, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। पर हाँ, एक और आईडी है ट्विटर पे जिन्होंने इस चीज के बारे में यहाँ पर डिटेल के साथ बताया है, जो कि अभी मैं आपको बताने वाला हूं। तो देखिए तो देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर क्रिप्टो बिल की, तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर बोला गया है कि जितने भी यहाँ पर डाओ है उनको यहाँ पर रजिस्टर करना होगा यूएस में, नहीं तो उनको अलग से टैक्स देना पड़ जाएगा। तो अगर डाओ के बारे में बात की जाए तो कौन कौन से कॉइन है डाओ को लेकर, तो जितने भी सुशी स्वैप हो गया, यूनिस्वैप हो गया, ये सब डाओ के अंदर आता है। और डाओ का फुल फॉर्म बात करें तो डिसेंट्रलाइज ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन, ये है फुल फॉर्म। हालांकि इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा है। तो ये पहला पॉइंट यहाँ पर बोला गया है। और हाँ, साथ ही साथ यहाँ पर एक्सचेंजेस के ऊपर भी सवाल उठा है कि एक्सचेंजेस का जो कॉम्प्लायंस कॉस्ट है वो यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो जितने भी एक्सचेंजेस है उनके जो फीस होंगे वो बढ़ जाएंगे काफी ज्यादा। और अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर जो ट्रेडिंग वगैरह हम लोग करते हैं तो उसमें अगर आप लोग शॉर्ट करते हैं या फिर लॉन्ग करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि आप अगर लॉन्ग किए हुए हैं तो जो एक्सचेंजेस होते हैं वो आपका जो ट्रेड है वो लिक्विडेट कर देते हैं, लेकिन जो फीस है वो बढ़ जाएगा तो वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। तो ये एक चीज काफी ज्यादा पॉजिटिव है हम लोगों के लिए। बाकी दोस्तों एक नेगेटिव न्यूज भी आई है यहाँ पर Meme Coin को लेकर, जहां पर बोला गया है जितने भी मार्केट में ऐसे कॉइन हैं जिनके जो मालिक है वो एनोनॉमियस है, मतलब उनकी कोई भी पहचान नहीं है, जो कि अभी तक यहाँ पर खुल के नहीं आए हैं। तो वैसे जितने भी यहाँ पर मार्केट में प्रोजेक्ट चल रहे हैं उन सबको बंद कर देंगे। तो दोस्तों जैसे ही ये न्यूज आई है जितने भी Meme Coin है वो सब यहाँ पर डर चुके हैं, क्योंकि दोस्तों अगर हम बात करें ज्यादातर Meme Coin के जो मालिक है, फाउंडर है, वो अभी तक यहाँ पर मीडिया में खुल के नहीं आए हैं। और अगर बात करें सबसे बड़ी Meme Coin की तो दोस्तों वो है Shiba Inu, क्योंकि उसकी आर्मी काफी ज्यादा बड़ी है। तो दोस्तों जैसी ये न्यूज आई थी उसी वक्त यहाँ पर Shiba Inu की जो आर्मी है वो यहाँ पर कह रही है कि Shiba Inu के जो फाउंडर है वो भी पब्लिकली नहीं है, तो क्या Shiba Inu जो कॉइन है उसको भी बंद कर दिया जाएगा?
तो देखिए, अगर मैं आपको इसको साफ साफ समझाऊं तो ऐसा नहीं किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों Shiba Inu जो है उसके जो हाँ फाउंडर जो है वो अभी खुल के नहीं आया है, पर हाँ जिंदा है। क्योंकि अगर दोस्तों अभी यहाँ पर कुछ दिन पहले की बात करें तो इन्होंने अपना जो ब्लॉग पोस्ट है वो पूरा का पूरा डिलीट कर दिया था, जिससे हमें पता चलता है कि ये जो Shiba Inu के फाउंडर है वो जिंदा हुए हैं, वो जिंदा हैं, लेकिन पब्लिकली नहीं आए हैं, उनको आना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों रजिस्टर करवाना पड़ेगा उनको। इन्होंने यहाँ पर साफ साफ कहा है कि जितने भी ऐसे कॉइन रन हो रहे हैं मार्केट में, उनके जो फाउंडर है उनको यहाँ पर आके रजिस्टर करवाना होगा पब्लिकली, तब जाके हम ये तब जाके हम इन प्रोजेक्ट्स को भी आगे जाके रन कर पाएंगे, नहीं तो हम इनको बंद कर देंगे। तो ये एक नेगेटिव चीज है। लेकिन हाँ, Shiba Inu की बात करें तो मेरे को लगता है इनके जो फाउंडर है सतोशी कुसामा, वो अभी यहाँ पर हैं, तो हो सकता है वो पब्लिकली आके यहाँ पर इसको रजिस्टर करवाएं, जिससे आगे इसको रन करने के लिए दिया जाए। और भी दोस्तों यूएस का जो क्रिप्टो बिल है उसमें काफी चीजें यहाँ पर कही गई हैं, लेकिन हाँ 600 पेजों का है तो ये आज ही रिलीज हुआ है, तो पूरा तो मैं पढ़ नहीं पाया हूँ, पर हाँ ये दो तीन चीज यहाँ पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था जो कि मैंने आपको बता दिया। पहला तो है डाओ को लेकर जिसको रजिस्टर करवाना पड़ेगा, और दूसरा है एक्सचेंजेस को लेकर जो कि हमारे लिए पॉजिटिव है, और तीसरा है यहाँ पर Meme Coin को लेकर जो कि हाँ मतलब ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको बताया Shiba Inu इतना जल्दी बंद नहीं होने वाले हैं, बस उनको यहाँ पर रजिस्टर करवाना होगा। पर हाँ Meme Coin को लेकर आप थोड़ा सतर्क हो जाइएगा, क्योंकि अगर कोई ऐसे वैसे Meme Coin होंगे तो वो हो सकते हैं बंद हो जाए अगर उनको रजिस्टर नहीं करवाया गया तो। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। बाकी जो भी अपडेट आता है मैं आपको अपने चैनल पर बता दूंगा। आप TELEGRAM चैनल को फॉलो कर लीजिएगा और हाँ इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब चैनल पे अगर आप देख रहे हैं तो। तो हम मिलेंगे आपको ऐसी वीडियो में। Bye bye, see you next time.